नमस्कावार दोस्तों आप शुवी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के डेली राशी भल की बारे में जी आ दोस्तों आज के दिन करों की दिदिकेशी होंगी क्या क्या योग बनेंगे और इनका शुर आपकी राशी पर जरूर देखें उसे अप्ले दोज़ों जो भी नए है चैनल को सब्सक्राइब करने शाथी बैल आइकन को भी प्रेश करने यह आपकी राज सी के ऑफिसियल चैनल है तो उन्हें सब्सक्राइब शरूर करें तो चलिए दोज़ों अब बात करते हैं बिना मतलब के दिलासे भी नहीं मिलते यहां, लोग तो दिल में भी दिमाग लिए फिरते हैं, अकेले ही गुजरती है जिन्दगी, लोग तसलियां तो देते हैं, पर साथ नहीं देते, दोस्तों सोचा था कि एक घर बना कर सुकुन से बेठूंगा, पर घर की जरुतने तो मुसाफिर बना डाला, मैंने जिन्दगी से पूछी कि इतना दर्द क्यों देते हो, जिन्दगी ने हस कर जवाब दिया, कि मैं तो सबको खुषी ही देता हूँ, पर एक खुषी दूसरें का दर्द बन जाता है, भूलने वाले बातें याद है, इसलिए जिन्दगी में बिवाद है, दोस्तों गुजर जाएगा ये दौर भी जरासा इत्मिनान तो रख जब खुसियां ही नहें ठरी तो गम का क्या उकाते ये जमीन की फित्रत है कि हर चीज को सौक लेती है वरना इन आखों से गिरने वाले आशों का भी एक अलग समंदर होता बहुत अंदर तक तभाई मचाते हैं जो अच्क राजशीफल की देनी राजशीफल दोस्तों यश्व में आपने अपनी दिंचरिया से समधित जो भी उजनाय बनाई है उन्हें किसी के शाथ भी शेयर ना करें तथा चुपचाप शांती उपन तरिके शे कारिक करने शे आपको शी शबलता प्राप्त होगा दोस्तों परि अधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्व में अगर आप निवे शम्मदी कुछ पलानिक कर रहे हैं तो दोस्तों ध्यान रखें कि उसमें कुछ गलतियां होने की असंका बन रही है बिना किसी कारण के मन में कुछ असांती जैसा महसूल हो सकता है किसी अनभी व्यक्ति के शानित्व में शमय वेतित करना आपको शकार्त में बनाएगा तो दोस्तों जरूरी दिन पर ध्यान दें और इसके उप्रांदों से यश्व में आपके लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि नई उम्मीद के शाहत दिन की शुरुआत होगी अपने विचारों को वास् कि यश्मे परिवार के करीबी व्यक्ति दोवरा योगमाडर्शन मिलने के विज़ाश से बड़ी शमस्या का शमधान भी यश्मे आपको प्राप्त हो सकता है इसके शाधी दोस्ते यश्व में आपके लिए जह समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि यश्मे किसी भी पर परकार की परतिश बर्दा के छेतर में सफलता मिलने की उत्तम शमहना ये बन रही है इसलिए दोस्तों अपने लक्षियों के प्रतीद पुरा ध्यान लगाएं बाहरी शंपर्ग शुत्रों को और अधिक मजबूत करने का प्रयाश करें दोस्तों ये आपके लिए लाब दैग करेंगे कभी कभी बहुत अधिक जल्दबाजी और जीद करना नुक्षाम देव हो शकता है परिवार तथा रिष्टेदारों के शाथ संब्द मदूर बना कर रखें क्योंकि दोस्तों ये श्रमे किसी परकार का मद्वेद होने के श्रम का लग रही है खर्च करतेश में आपके लिए श्रमे आवश्य होंगे और इसको प्रहां दोस्तों आप पर बना हुआ तनाव कम होने भी लगेगा फिर भी दोस्तों अपने प्रत्नों को आप जारी रखें आपकी लपरवाई आपके लिए शमस्या खड़े कर शकती है तो दोस्तों ये श्रमे इनका ध्यान ञाल रखें इसनेस दोस्तों आपको बताते की काम करतेश में किसी से बाचित करतेश में पूरी तरह जागोती रहें की आपको शक्ता आउंगे इसको फ्रहां दोस्तों ये शम्योंमे आपको उघ्यिव्ति तुता से नकातों पस्तितियों पर काबू पाने में आप यसमी सक्षम रहेंगे। फिर लेंदेन ना करें। विद्यारती लपरवाही के विजशे हांत में आई हुई उप्रब्दी को भी खोर शकती हैं। तो दोस्तों यसमी आपको जागुरू रहने की आवशकता होंगी। शुरुआत से मांसक संतुलन बनाए रखने पर ध्यान देने की आवशकता होंगी। इसको प्राम दोस्तों यसमी आपके दिंचरे के लिए जिसमी होंगी। दोस्तों आपको बदा दें कि अपने कर्म पर विश्वास रखें क्योंकि दोस्तों कर्म करने शेव भागे को अपने आप बल मिलता है। तो दोस्तों इस बात पर यसमी आपको गौर करना चाहिए। राजनेतिक और समाजी गतिदियों में भी आपका यसमी युगदान रहेगा। तथा आप एक 20S मुकाब यसमी हासिल करेंगे। परिवार के साथ किसी दार्मिक आईजन में शामिल होने का आपको आउशर भी यसमी प्राप्त हो सकता है। घर में भी किजी छोटी सी बात को लेकर बहुत बड़ा मुद्दा बन सकता है। दोस्तों के शाथ बहुत अधिकार पुर्ण वहवार ना करें। बच्चों को अपने केरियर को लेकर कुछ तनाव बना रहेगा। इसके साथ ही दोस्तों यसमी आपके लिए जो सम्होंगी आपको बता दे कि आप अपने काम से फिर से भटक सकते हैं। या फिर फिर से आप भटक रहे हैं। तो दोस्तों इस बात पर आपको यसमी गौर करना चाहिए कि कौन सा आपका काम यसमी छूट रहा है। इसको प्राहन दोस्तों यसमी अगर आपकी केरेर को लेकर बात करें तो दोस्तों यसमी आपके वायशा के लिए जो समय होंगे आपको बता दे कि पबलिक डिलिंग, मीडिया तथा मार्केटिंग समधी वायशा यसमी चपल रहेंगे, महनत की अधिता बनी रहेगी, नोकरी दोस्तों यसमी में कोई ओफिसियल यात्रा समधी ओडर भी आपको मिल सकता है, यसमी आपको अपने टार्गेट को पाने के लिए ज्यादा प्रयाश करने की जर्रत होंगी, साथी दोस्तों काम से समधी कठिन, बातें पूरी तर होने के उज़शे आपको यसमी समाधान भी प्राप्त होगा, लेकिन काम से ध्यान भी आपका कम हो रहा है, तो दोस्तों यसमी इन बातों पर आपको गौर करना चाहिए, इसको प्रहां दोस्तों यसमी आपके केरेट के लिए जो सम्होंगी ये दोस्तों आपको बता दें, कि मरुजन तथा ग्लेमर से समधी वाय कारबारी महिलाओं बिसेश रूप से सबल रहेंगी, आई के शुरूत बढ़ेंगे, शारकारी शवराद व्यक्तियों का अपने अधिनस्त करमचारियों पर परवाव बना रहेगा, साथी दोस्तों यसमी में मेंटल से समधी वाय पार में अपने छमता से अधिक काम ना ले यह आपके लिए बहतर होंगे, इसको परांदे दोस्तों यसमी में आपके वाय शाय के लिए जो समय होंगे, आपको बदा दें, कि कारे शितर में आपका जो कायर परणाली है, उनमें कुछ बदला उलाने की भी जरत होंगी, किसी भी कारे को करने शे पहले उसकी बारे में जनकारी अवश्च पराप्त करें, दोस्तों अपने राजनेतिक संपरकों को भी और अधिक मजबूत बनाएं, शरकारी शवराद विक्तियों को अपने उचित कारी के विज़ेश सम्मान भी पराप्त हो सकता है, इसको परांदोस्तों यह शमय, आपके केरेर के लिए जो सम दर्म रखना आपके लिए उचित रहेगा, इसको परांदोस्तों यह शमय, नोकरी पेशा विक्तियों के लिए शमय अनुकूल है, कुछ विसेज उपलगदियां आपको प्राप्त होने वाली है, आपको बता दें, यह शमय, आपके जोन में बड़ी शफलता भी आपको मिल प्राप्त होगा, तथा पारिवरिक वातारण भी शमय, खूशाल बना रहेगा, इसको परांदोस्तों यह शमय, आपके लव लाइफ के लिए जो समय वह शमय, दोस्तों आपको बता दें, कि अत्तिधिक व्यस्ता के कारण, पती पतनी एक दुसरे को शमय नहीं दे लेकिन दोस्तों, आपसे समझस दोवरा, घर का वातारण यह शमय, उचित बना रहेगा, इसको परांदोस्तों यह शमय, आपके लिए जो समय होगे, आपको पता दें, कि पती पतनी कि आपसे शमन्द भी श्वार्द पूर्ण रहेंगे, घर का महौल भी अनुशासे तथा मर्यादित बना रहेगा, जिसे दोस्तों, आपको आत्मी खुशी की प्राप्ती भी होने वाली है, इसको परांदोस्तों, पारिविर वातारण उत्सा वर्दक तो रहेगा ही, शाति प्रेम, शमन्द की जो परिशानी है, यह शमय तूर होगी, इसले दोस्तों, यह आपको पेट से समन्द किसी भी परकार की दिक्कत होने के वज़े से, आपको इसे अपने खान पन को लेकर शमीत रखना चाहिए, थोड़ी से शावधानी आपको इसमे पूर्ण रूप से श्वास रखेगी, तो दोस्तों, इसमे अपने खान पन को लेकर आप शावधान है, इसके को बता दे, कि यश में खान पन के अदर सुधारें, मुह में छाले या फिर किशी परकाल के लर्जी हो सकती है, तो दोस्तों, इन सभी चीजों को लेकर आप शावधान रहें, यह आपके श्वास के लिए बैतर होंगे, और यश में आपका भागिशाली रंगरे गाहरा, औ कि शाली अंकरेगा नौ